नमस्कार शौकत है आप देखरें मंचानियूज मैं आपके साथ अंके सिंग चोहान बतादू कि पवन सिंग जी का रिलीज हुआ 15 अक्टूबर को सौंग लुट गए ने भाईया पूरी तरह से यूटूब को लुट लिया है और इस गाने ने तीन दिन में यूटूब की ट् टॉप रैंकिंग पर शुमार हो गई है बात अगर पवन सिंग जी की करे तो भाईया इनके गानों की चर्जा सिर्फ इंडिया में नहीं होती इंडिया के बार भी होती है और ऐसी होती है कि इनके चाहने वाले इतने प्यार लुटाते हैं कि गाना ट्रेंडिंग लिस्ट मे में आये तो भाईया इसकी जो खासियत है या फिर कहें तो फैन फ्लोइंग है वह काफी बढ़ जाती है लुट गए ने ऐसी लुटी ऐसी लुटी मेह फिल कि अभी यूटू की ट्रेंडिंग की टॉप लिस्ट में है तो बात अगर पवन सिंग जी कर ले तनिक्स बाग सिक मनोज मुंतसिर की बाद तो हर जगह होती है क्योंकि उनके लिरिक्स इतने बहत्रीन होते हैं इतने बहत्रीन होते हैं कविताएं उनके देख ले शायरिया उनके देख ले तो सारू सारे गानों का या फिर सारे लिरिक्स का जो कंपोजिशन क्या जाता है इतने बहत्रीन तर और साथ ही ट्रेंडिंग लिष्ट में स्रामिल हुई है उससे आप सापसमा सकते हैं गाने ने तिन दिन में यूटुब की हर ट्रेंडिंग लिष्ट के गाउनों को पचाड कर नमबर और पर सुमार हो गई है और साथ ही गाने खुब बज भी रहे हैं 6.3 मिलियन से ज़्यादा व्यू हैं तीन दिन में और साथ ही अगर इस गाने में एक और बात है जो काफी चर्चा कभी से हुआ है क्योंकि मनोज मुंतसीर ने तो हिंदी में किया था लेकिन अगर भोजपूरी में इस गाने को जिन्होंने अपना लिखा था अपना शयुक दि भी है जो पूरी तरीके से भोजपूरी के हैं तो कह सकते हैं एक बड़ी उपलब्दी है सिर्फ भोजपूरी गाने के ट्रिश्टिस नहीं बलकि भोजपूरी में रहने वाले भोजपूरी इंडेस्टिस के वैसे लोगों के लिए भी चुब अब धीरे-दीरे अपनी उच छोड़कर नमबर वन के ट्रेंड इंग लिश्ट में लूट गए सामील हो गई है और साथ ही पवन सिंग जी का जो दबदबा है फैन फ्लोइंग है उनके जो इरादे मंसुबे जो रहते हो शाप रहते हैं कि हमें वर्क करने हैं बेहतर करने हैं भोजपूरी इंडस्टीज को और भी उपर उठाना है और बताना है कि भोजपूरी इंडस्टीज कहीं से भी पीछे नहीं है इस गाने की अगर बात कर ले तो इस गाने ने शाबित कर दिया कि तीन दिन में इस तरह प्यार मिलना कोई कम बत नहीं है जिस तरह से जुबे नट्याल ने हिंदी गाने को काय था पवन सिंग जी थोड़े हटकर अपनी आवाज देकर अपने फैन अपनी भोजपुरिया समाज को खिचना एक बड़ी बात थी और पवन सिंग जी को भी भरपूर प्यार मिला है और साथी इनकी चर्चा हर इंडस्टी के लोग कर रहे हैं कि भोजपुरी इंडस्टी के ल पवन सिंग शाहब भी हर जगह अपने फैंस को यह कहते हुए धन्यवाद नजर आ रहे हैं कि आप लोगा ने मुझसे बहुत प्यार दिया और नंबर वन के ट्रेंड इंगलिस्ट ने साबित कर दिया कि भोजपुरी काना अब कहीं से भी या फिर भोजपुरी सिंगन कहीं से भी किसी से भी पीछे नहीं है और आने वाले दिनों में आपको और भी बदलाव देखने को मिलेगा